पिंप्री चिंजवड मदे सहकार ख्षेतराचा कारेकरम सड़ी बोलत अस्ता नामेत श्यहा मुख्यमंत्री एकनात शिंदे देवेंद्र फड्नवीसानी अजित पवार अंचे एंट्री बाबा तेंचे कव तुक किले अजित पवार आता योगगे ठीकानी बसलेथ सरकार्च काम पाहुनस तैने एंट्री केलाच ही आवे बूलना जला सबसे पहले अजित दादा उपमुख्यमंत्री बनने के बाद पहली बार आये हैं और मैं इनके साथ पहली बार मंच पर कारेकरम कर रहा हूँ तो मैं दादा को एक बात कहना चाहता हूँ दादा बहुत समय के बाद आप सही जगर पर बैठे हो यही जगर सही थी मगर बहुत दिर कर दिया अपने जैसे ही अमित भाई के पास इस विभाग की जिम्मेदारी दी गई तब सभी को पूरा विश्वास हो गया कि केंदर सरकार सरकारिता शेत्र को बहुत ही गंबिरता से देख रहा है अजित दादा ने कहा कि पंदरा भी सालों से यह निर्णे नहीं हो रहा था देखते करते हैं सोचते ऐसा ही उनको खुद जवाब मिल रहा था अजित दादा बरबर है आपने कहा इस वक्त और लेकिन इसके लिए वे इंमत होनी चाहिए थिये धाड़ास पाईजे ना अपने लेला यहला यहला धाड़ास पाईजे आणि अमिद भाई ने हिजकाई मिरने गेतला ओ काबिले तारीफ है आणि मनुन मी तेना मना पासुन ध अजित दादा असा मनाले कि तेन्चा महाराष्ट्रा और विशेश प्रेमा है करन्टे महाराष्ट्रा चे जावाई यह थेतर खराए पड़ एक गोष्ट अजुन यह ठीकाणी सांगितली पाईजे कि मानानिया अमिद भाईंचा जन्म मुंबई चाहे तेन्ची करमभूमी जरी गुजरात अणि देश असेल तरी देखेल जन्मभूमी महाराष्ट्रा है और अपले पी के अनेका ना महाईत नसेल के अनेक काड जावेश ते राजकरनात नौते अणि उद्ध्योग चालवत होते तेवेश तेन्नी अपली फैक्टरी देखेल मह ग्रूक रहाँ